जे हिंद जे भारदोस्तों, आज अपना topic है subtraction, सबस्ट्राक्शन होता क्या है, सबस्ट्राक्शन मेंस सबसे पहले आपके पास मान लिजिए कुछ समान है, उस में से कुछ समान खर्च हो गया तो जो बचा उसको बोलते हैं पन दयाट इस लेफ्ट ओवर वो बचा है एंड म तो आपका total में से जो आपने कम हो गया उसको बोलते है अपन minus करना और process को अपन बोलते हैं subtraction जैसे example मानते हैं कि आपके पास अभी 19 toffees है 19 toffees में से आपने 1 toffees खाली कितनी toffees बची भईया 19 में से 1 गया 18 toffees बची अब 18 में से भी आपने 1 खाली तो कितनी बची 17 toffees अब similar way में थोड़ा सा आपन बड़ा नंबर लेते हैं 77 minus 60 सबसे पहले क्या करिए इसको 1s और 10s लिख लीजिए लगला right वाली digit पहले नंबर की 1s में left वाली 10s में minus minus का sign लगाया आपनने दूसरे नंबर की 1s वाली digit 1s में नीचे 10s वाली digit 10s में नीचे 7 minus 0 क्या होता है 7 7 minus 6 क्या होता है 1 तो आपका अंसर क्या हो गया 17 अगर आप इसको समझना चाहें शॉट में तो ऐसे भी 7 minus 0 1s में कितने हो गया है 7 और 10s में 7 minus 6 is 1 तो आपका 1 10s and 7 1s यानि कि 1 और 7 अब सब्स्ट्राक्शन के कुछ चोटे चोटे बहुत चोटे rules अगर किसी नंबर में से वो नंबर खुद मैनस किया जाए तो एंड में आपके पास क्या बचेगा थेंगा यानि कि 0 अब दूसरा चोटा सा अगर किसी भी नंबर में से 1 माइनस किया जाए तो क्या होगा तो उसके जस्ट पहले वाला नंबर निकल के आ जाएगा जैसे 29 में से बन गया तो बचा 28 थर्ड चोटा सा रूल अगर किसी भी नंबर में से 0 गटाया जाए तो क्या होगा भईया अब आपके पास 29 टॉफी हैं उसमें से 0 टॉफी खाई या 0 टॉफी आपने दोस्त को दी अपने तो कितनी बची पूरी की पूरी ही तो बच गई तो भई 29 में से 0 गया तो 29 यानि किसी भी नंबर में से अगर 0 गटाएंगे या माइनस करेंगे तो अपने पास वो नंबर पूरा का पूरा ही बच जाएगा जैहंद जैभारत